नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के विकास को लेकर सरकार प्रतिबद्ध। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर रांची के मोराबादी मैदान में आयोजित मुख्य समारोह को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि सरकार राज्य के विकास को लेकर प्रतिबद्ध है, इसके लिए कई तरह की योजनाएं चलाई जा रही है। उन्होंने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर, रोजगार, कुपोषण मुक्त बनाने समेत कई योजनाओं पर सरकार काम कर रही है। Jharkhand mein Vikas को गति देने के लिए नई नीतियां बनाई जा रही है तथा पूर्व की नीतियों में आवश्यकता अनुसार संशोधन भी किया जा रहा है। इसी क्रम में झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 लागू की गई है, जो अगले पाँच वर्षों तक प्रभावी रहेगी। प्राकृतिक संपदाओं से भरपूर तथा खनिज बहुल्य इस राज्य में गरीब लोगों के लिए रोजगार के अधिक से अधिक अवसर पैदा करने के लिए यह नीति एक मील का पत्थर साबित होगी। Jharkhand Raj bhavan में एट होम कार्यक्रम का आयोजन। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर 15 अगस्त को राज्यपाल रमेश बैस की उपस्थिति में रांची स्थित Jharkhand Raj bhavan में शाम को एट होम कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यगण, पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी आदि उपस्थित थे। राज्यपाल ने सभी को स्वतंत्रता दिवस की बधाई व शुभकामनाएं दी। इस कार्यक्रम में राज्यपाल रमेश बैस की पत्नी रामबाई बैस, मुख्यमंत्री की पत्नी कल्पना सोरेन भी उपस्थित रही। बता दें, कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए इस कार्यक्रम में सीमित लोगों को आमंत्रित किया गया था। 6 सितंबर को पेश होगा अनुपूरक बजट। झारखंड विधानसभा के 3 सितंबर से शुरू होने वाले मानसून सत्र में चालू वित्तीय वर्ष 2021-22 का पहला अनुपूरक बजट पेश होगा। बता दें, वित्त विभाग ने इसे लेकर सभी विभागों से प्रस्ताव मांगे हैं। पहला अनुपूरक बजट 6 सितंबर को पेश होगा। पहले अनुपूरक बजट के माध्यम से कोरोना वायरस से निपटने को लेकर राज्य में स्वास्थ्य संरचनाएं विकसित करने को लेकर बड़ी राशि की मांग की जा सकती है। बता दें, इसके लिए केंद्र ने भी राशि का प्रावधान किया है। इसके लिए राज्य अंश मद में 40% राशि का प्राविधान अनुपूरक बजट में किया जा सकता है। साथ ही अन्य केंद्रीय योजनाओं के लिए भी राज्य अंश मद में राशि की मांग की जा सकती है। विद्यार्थियों के अभिभावकों के लिए शिक्षा विभाग का विशेष सलाह। कोरोना वायरस के कारण स्कूलों के बंद रहने की स्थिति में अभी भी कक्षा आठ तक के बच्चों की पढ़ाई ऑनलाइन हो रही है। बता दें, सरकारी स्कूलों के बच्चों को व्हाट्सएप व दीक्षा ऐप के माध्यम से डिजिटल शैक्षणिक सामग्री भेजी जा रही है। बच्चे इसका सही से लाभ ले सके, उनकी पढ़ाई निरंतर जारी रहे तथा घरों में लगातार रहने के कारण उनके शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य पर गलत असर न पड़े, इसके लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने उनके माता-पिता के लिए मार्गदर्शिका जारी की है। बता दें, माता-पिता इस मार्गदर्शिका के अनुसार बच्चों को घर आधारित शिक्षण में बच्चों की मदद करेंगे। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक शैलेश कुमार चौरसिया ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को विभाग द्वारा जारी उक्त मार्गदर्शिका की जानकारी विद्यालय प्रबंधन समिति के माध्यम से अभिभावकों को देने के लिए कहा है। इसके लिए 31 अगस्त तक की समय सीमा तय की गई है।
झारखंड में नियुक्त होंगे health educator. झारखंड में स्वास्थ्य कर्मियों, स्कूल तथा कॉलेजों के विद्यार्थियों को स्वास्थ्य संबंधित प्रशिक्षण देने के लिए health educator बहाल किए जाएंगे। बता दें, संयुक्त बिहार से ही स्वास्थ्य प्रशिक्षक के पद पर नियुक्त तथा वर्तमान में क्लर्क का काम कर रहे कर्मियों को भी यह जिम्मेदारी दी जाएगी। साथ ही उनके प्रमोशन का भी रास्ता साफ होगा। बता दें, राज्य गठन के बाद पहली बार राज्य सरकार स्वास्थ्य प्रशिक्षकों की नियुक्ति के लिए नियमावली गठित कर रही है। प्रस्तावित नियमावली पर विधि, वित्त तथा कार्मिक विभागों की स्वीकृति मिल चुकी है। tirandaj Deepika 21 अगस्त को आएगी रांची, भव्य स्वागत की तैयारी। tirandaj Deepika Kumari 21 अगस्त को रांची आ रही है। बता दें, दीपिका के स्वागत के लिए पूरी रांची की जनता इंतजार कर रही है। सरकार से लेकर कई संस्था के लोग स्वागत की तैयारी में जुट गए हैं। बता दें, भारतीय जनतंत्र मोर्चा के अध्यक्ष धर्मेंद्र तिवारी ने कहा है कि 21 अगस्त को झारखंड की गौरव, ओलंपियन व विश्व की नंबर वन tirandaj Deepika Kumari रांची आ रही है। झारखंड में लगेगी Kisan pathshala. स्वतंत्रता दिवस के मौके पर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मोराबादी मैदान में झंडारोहण किया। कार्यक्रम के दौरान विशिष्ट सेवा के लिए लोगों को सम्मानित किया गया। इस कार्यक्रम के दौरान अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि कोरोना का खतरा भी टला नहीं है, सावधानी बरते, कोरोना गाइडलाइन का पालन करें। बता दें, उन्होंने किसानों के लिए कहा कि किसानों की क्षमता के विकास के लिए कृषक पाठशाला की योजना शुरू की जाएगी। किसानों को कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन तथा सूकर पालन में दक्ष बनाकर उनकी आय में वृद्धि की जाएगी। Dhanbad jaj मौत मामला में सूचना देने वालों को सीबीआई देगी पाँच लाख। उत्तम आनंद की मौत मामले की सच्चाई सामने लाने में तमाम हथकंडे फेल होने के बाद सीबीआई ने अब आम लोगों से सहायता की अपील की है। बता दें, रविवार की सुबह धनबाद शहर के चौक चौराहे पर इश्तिहार लगाकर जज की कथित हत्या का सुराग देने वालों को पाँच लाख रुपए इनाम देने की घोषणा की गई है। अदालतों में शुरू होगी फिजिकल सुनवाई। High court राज्य की अदालतों में फिजिकल सुनवाई शुरू होगी। सभी जिला और अनुमंडल अदालतों में फिलहाल पचास फीसदी कोर्ट फिजिकल और पचास फीसदी वर्चुअल सुनवाई होगी। फिजिकल और वर्चुअल कोर्ट साथ साथ चलाने की तैयारी करने का निर्देश झारखंड High court के प्रभारी रजिस्ट्रार जनरल ने शनिवार को जारी कर दिया है। बता दें, High court की ओर से जारी एसओपी के तहत ही मामलों की सुनवाई की जाएगी। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 217 है। वहीं झारखंड में कोरोना से कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ इकतीस है। भारत में कोरोना के तैंतीस हज़ार एक सौ छियानवे नए केस मिले हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ बासठ है।
Bhartiya mahila football टीम का आज से जमशेदपुर में होगा राष्ट्रीय शिविर। Bhartiya mahila football टीम के राष्ट्रीय शिविर का आयोजन 16 अगस्त से झारखंड के जमशेदपुर में किया जाएगा। बता दें, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने शुक्रवार को जारी विज्ञप्ति में बताया कि इस शिविर का आयोजन एएफसी एशियाई कप 2022 की तैयारी को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। इस टूर्नामेंट का आयोजन भारत में 20 जनवरी से 6 फरवरी 2022 तक होगा। बता दें, राष्ट्रीय महिला टीम के मुख्य कोच नियुक्त हुए थॉमस डेनेरबी ने जमशेदपुर में होने वाले इस शिविर के लिए 30 संभावित खिलाड़ियों की सूची जारी की है। झारखंड में शहरी गरीबों के लिए MANREGA yojana, ऐसे उठाए लाभ। झारखंड की हेमंत सरकार राज्य के अकुशल मजदूर, खासकर शहरी गरीब मजदूरों को काम दिलाने को लेकर गंभीर है। इसी कड़ी में 14 अगस्त 2020 को राज्य के सभी 50 नगर निकायों में मुख्यमंत्री श्रमिक रोजगार योजना की शुरुआत की गई थी। बता दें, मुख्यमंत्री श्रमिक रोजगार योजना का लाभ उठाने के लिए राज्य के शहरी बेरोजगार मजदूरों को ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों स्थिति में आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए इच्छुक बेरोजगार मजदूर अपने क्षेत्र के नगर निकाय कार्यालय में संपर्क कर योजना का लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा M S Y dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। खेल के क्षेत्र में झारखंड की अलग पहचान, मुख्यमंत्री। खेल के क्षेत्र में देश दुनिया में झारखंड की अलग पहचान रही है। सरकार की खेल नीति में यह प्रावधान है कि ओलंपिक खेलों में राज्य के खिलाड़ियों को स्वर्ण, रजत तथा कांस्य पदक जीतने पर क्रमशः दो करोड़, एक करोड़ तथा पचास लाख रुपए दिए जाएंगे। बता दें, भागीदारी के लिए मात्र पाँच लाख रुपए देने का भी प्रावधान है। भारतीय हॉकी टीम में शामिल झारखंड की बेटियों सलीमा टेटे एवं निकी प्रधान के बेहतर प्रदर्शन को सम्मान देते हुए खिलाड़ियों को 50-50 लाख रुपए की नगद राशि का भुगतान किया गया है। झारखंड को कुपोषण मुक्त करने हेतु सरकार प्रयासरत। राज्य को कुपोषण मुक्त करने हेतु राज्य सरकार प्रयासरत है। बता दें, सरकार राज्य के अड़तीस हज़ार चार सौ बत्तीस आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से कोरोना काल में भी घर घर जाकर बच्चों, गर्भवती महिलाओं तथा धातृ महिलाओं को गुणवत्तापूर्ण पौष्टिक आहार उपलब्ध करा रही है। कोरोना महामारी की संभावित तीसरी लहर में बच्चों के भी प्रभावित होने की आशंका जताई गई है। ऐसे में बच्चों को बेहतर पोषण उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार सतत प्रयत्नशील है। बता दें, राज्य सरकार ने सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को पूरक पोषाहार पकाने हेतु एलपीजी की सुविधा भी प्रदान कर दी है। computer science के छात्र गुंजन को मिला 35 लाख का ऑफर। भारत सरकार द्वारा स्थापित राष्ट्रीय महत्व की संस्था राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान जमशेदपुर के computer science के छात्र गुंजन कुमार अब तक का सबसे बड़ा ऑफर मिला है। बता दें, कंप्यूटर हार्डवेयर की बहुराष्ट्रीय कंपनी इंस्टीट्यूट ने सालाना 35 लाख रुपए का ऑफर दिया है। अब तक इस संस्था से 200 छात्रों का प्लेसमेंट भी हो चुका है।
krishi mantri Badal ने कहा, भाजपा विपक्ष में सकारात्मक भूमिका निभाए। बोकारो में पत्रकारों से बात करते हुए रविवार को झारखंड सरकार के krishi mantri Badal पत्रलेख ने कहा कि भाजपा विपक्ष में सकारात्मक भूमिका निभाए। उन्होंने कहा कि हमें हमारे चुनावी वादे याद हैं और हम एक एक कर इन वादों को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने लोगों से जो वादे किए हैं उसे हम पूरा करने का काम कर रहे हैं, चाहे वह कृषि लोन माफी हो या फिर अन्य मुद्दे हो। झारखंड में तीसरी लहर से बचाव के लिए रणनीति तैयार, राज्यपाल। झारखंड के नवनियुक्त राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि पूरे देश के साथ झारखंड में भी कोरोना वायरस संक्रमण की संभावित तीसरी लहर से बचाव के लिए कड़ी रणनीति अपनाई जा रही है और इसमें समस्त नागरिकों के सहयोग की आवश्यकता है। बता दें वे देश के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने दुमका पुलिस लाइन में राष्ट्रीय ध्वज फहराने के बाद अपने संबोधन में कहा कि कोविड नाइन्टीन को रोकने तथा तीसरी लहर से बचाव एवं रोकथाम हेतु सतत निगरानी एवं सघन जांच की जा रही है। झारखंड के पाँच लाख चौंतीस हजार वाहन बनेंगे कबाड़। केंद्र सरकार ने 13 अगस्त को नई वाहन स्क्रैप नीति लॉन्च कर दी है। इसके तहत 15 साल तक के वाहन स्क्रैप घोषित हो जाएंगे या उन्हें नियमित रूप से फिटनेस सर्टिफिकेट लेना होगा। बता दें, झारखंड में ऐसे वाहनों की संख्या पाँच लाख तैंतालीस हज़ार है जो सीधे बेकार घोषित हो जाएंगे। परिवहन विभाग द्वारा 1 जनवरी 1970 से लेकर 31 मार्च 2006 तक के वाहनों की सूची तैयार की गई है। माता पिता को शिक्षा विभाग ने दिए सुझाव। बच्चों के साथ खेलने तथा उनसे बातचीत करने के लिए समय निकाले। शाम में उनके दैनिक क्रियाकलापों की जानकारी ले। बच्चों ने जो सही काम किया है उसकी प्रशंसा करें। यह समझाने की कोशिश करें कि क्या कोई बात बच्चों को परेशान कर रही है, उस पर शिक्षकों से बात करें। घर में पढ़ाई का आवश्यक माहौल बनाएं। बच्चों से पूछें कि उन्हें पढ़ाई के लिए डिजिटल सामग्री मिल रही है या नहीं। बच्चों को बताते रहे कि स्कूल शीघ्र खुल सकते हैं, इसके लिए आवश्यक तैयारी भी करें। बच्चों से प्रश्न पूछे, कहानी सुनाएं, उसके साथ स्वस्थ चर्चा करें। बच्चों को खाली समय में घरेलू कार्यों में भी लगाएं ताकि उनका जीवन कौशल बढ़ सके। इसमें बागवानी, साफ सफाई आदि कार्य भी शामिल हैं। विकास के मार्ग पर निरंतर अग्रसर है लोहरदगा, वित्त मंत्री। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर रविवार को लोहरदगा के बीएस कॉलेज स्टेडियम में तिरंगा शान से लहराया। बता दें, मुख्य अतिथि के रूप में झारखंड सरकार के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने झंडोत्तोलन किया। मौके पर संबोधन के दौरान मंत्री ने कहा कि लोहरदगा जिला और राज्य निरंतर विकास के पक्ष पर अग्रसर हैं। हम सर्वांगीण हितों को लेकर काम कर रहे हैं। आम आदमी की जरूरतों को पूरा करना, समस्याओं को खत्म करना और विकास को गति देना हमारे उद्देश्य में शामिल हैं। धन्यवाद।